में इंडियन आर्मी की ताउदीवलाल स्टीडियम में गुडगाऊं चार्फिजिकल क्लियर कर चुका लेकिन रिटन के कारण में रह जाता हूँ और रर्णिंग करते करते में बहुत डुबला पत्र हो गया राउंड से जब आया था ताउदेविलाल स्टीडियम से तो मेरे आखों में आशू थे आर्मी हर किसी की किस्मत में ना होती इसके लिए जिंदिगी कुर्वान करनी करती है मिलका सिंग का जब मेरे को दिहान आया कि वो टायर बांद के रिती में दोड़ते थे जब मैं गोट्रोन के बल गिर जाता था टेर से जब जाके में रुकता था और मेरे मूह में से खूना आ जाया करता था नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारे यूटीब चैनल पर जिसका नाम है सप्लीमेंट्स विला और यहां पर हम आपको बताते हैं सप्लीमेंट्स रिलेटेड हर एक बात हर एक पॉइंट हर एक नौलिज जो आपको सप्लीमेंट खईने से पहले ध्यान एकनी चाहिए और मतलब यह आर्मी के फिजीकल और बहुत तरीकी के फिजीकल हैं जो यह किलियर कर चुके हैं दोस्तों और यह चाहते हैं कि इनको थोड़ा मसल साइज गेन हो तो इसलिए कौन सा सप्लीमेंट इनको लेना चाहिए तो मैंने इनको सजेस्ट किया है सबसे पहले हम जानते ह बहुत ही मतलब मोटिवेशनल स्टोरी है मैं इनकी स्टोरी सुनके काफी जो है इंस्पायर हूं कि मतलब जो है कोई बंदा इतने फिजीकल कैसे किलियर कर सकता है और भाई फिर भी जो है जॉब नहीं लग पाई है क्योंकि भाई ने उसका भी बताया और बिलकुल समय तो मैं बहुत हुआ है मैं प्रितान जीर करता हूं मैं सब्सक्राइब रिकारता कि मैं आर्मी करता हूं मैंوس अब में इंडियन आर्मी की ताउदेविलार स्टेडियम में गुड़ गाओं चार फिजिकल किलियर कर चुका हूं और टेरीटोलीय आर्मी जिसे बोलते हैं टीय बढ़ती दिल्ली राजरिफ सेंटर उसमें दो फिजिकल किलियर कर चुका हूं लेकिन रिटन के कारण में रह जाता हूं तो मैं रनिंग काफी टाइम से कर रहा हूं और बहुत टाइम हो गया और रनिंग करते करते में बहुत दुबला पत्रा हो गया इसके कारण मैं भाई के पास आया और भाई से मैंने बताया अपनी जो इस्तिति है वो मैंने बताई कि म कोई बात नहीं आपको प्रोटिन मिल याई की और मैं अपनी समझ से देदू मैं आप भाई को बताया कि मैं रणिंग करता हूं तो भाई ने का आपके लिए कोई नहीं है वो क्या करते हैं गैनर वगेरा वो तो आपको चलेगा नहीं और भाई न मुझे यह दिया है आर सी प् दोस्तों मतला अगर मैं इनको गेनर दूँगा तो मैं नहीं चाहता कि इतनी अच्छी इनकी जो है रणिंग है फिजिकल परफॉर्मेंस है उसमें कुछ भी मतलब जो है प्रावलम आए क्योंकि नैच्छल सी बात है गेनर है तो भाई गेनर तो मतलब जो है वजन ın Diya यह चाहिए वालो को प्रोटीन लेना चाहिए क्यूंकि हमारी मसल्स का ब्रेकडाउन होता है और उनको पूरी एनरजी चाहिए हमारी बौडि ह्मइन hon गए जबाझेज प्रोटीन सप्लिमेंट बहुत ज्याद़ बेनिभीशल है उस condition में अगर आप गर आस सिंग वाली मुझे याद आगी भाई ने बताया मुझे मैंने बोला कि भाई क कितनी देर श्रण रूनिंग करते हो तो भाई ने मुझे बताया कि मैं इतनी देर प्रैक्टिस करता हूं तो मतलब मैंने गाय तुम्हारे जैसे आधमी मैंने तो पिक्चरों में देखे हैं मेरे को भी मेरे को भी खास सोक नहीं था रणिंग करने का और नहीं कोई अधियस्य था कि मैं आर्मी में जाओं यह अपनी किस्मत की बात है लेकिन मैं जो डिप्रमा कर रहा था गुड़गांउं डीपीजी कॉलिज थे इंजिरिन कॉलिज थे तो वहां पर मैंने अपने फ्र फर्स्ट वार तो उसने जो मेहनत करी उससे मेरे को लगा कि यहां तू भी कुछ बन सकता है उस दिन से मैंने अपनी चालू की मुझे अंदाज नहीं था कि आर्मी में कितनी हाइट चीए कितनी हाइट चीए जीडी में जो हाइट थी उसके बरावर मैं प्रेक्टिस कर रहा थ चीए उस टाइम है तैंथ करके और 10 करके में डिप्लोमा कर रहा था तो मैं कर रहा था तो दस्मी से मेरी जो हैट थी वह जीडी लाग्ट थी लिए उसमें मेरी हाइट ना वेठरी हिए तो मैं फिर हां से आ गया में ग्राउंड से जब हाया था तहु देविलाल स्टीडिय से मेरे आकों मी आशू थे भई मेरे प्रेक्टिस की ती मेहनत की तो तौ मैं फिर आया मेने डिपलोमा जोड़ दिया 5 yaş मोझ आर्मी मेर लग नहीं चुछ पार नहीं मैं अपने गाउं आया घर के ने मेरे से पूछा कि भाई आप ऐसे क्यों आ गई मिनके मुझे पॉल टेक्निक नहीं कदनी मुझे आर्मी में लगना है बैस फिर का फिर मिनके मेरी जी डी लाक लंबा ही नहीं है और मैं किलर्क लाइन से देख सकता हूं इतनी मेरी हाइट है फ यहां। चॉप्र सफेंट नंओर जो मैंने हहां हो मैंने यहां पलवल से की थी सरकारी स्कुल से हैं ही प्रैण निया था तो महां ने पास करके प्रटी न फाक्श कर لिया फिर मैंने फिजिकल मेरा पक्का था जब सही मैं फिजिकल मानने लग गया 2015 से 2015 से रेगुलर फिजिकल मार रहा हूँ टीए के भी दो फिजिकल देख लिए और आज भी जब तक मेरी उमर है एज है जब तक मैं फिजिकल मार हूँ हूँ बहुत बड़ी है वह अपने किसमत की बात है लगूं या ना लगूं जी और भाई मैं सब को हाथ जोर के निवेदन करता हूं कि भाई आर्मी हर किसी की किसमत में ना होती बिल्कुल इसके लिए इसके लिए जिंदगी कुर्वान करनी पड़ती है और बिल्कुल उपर से लिखवा के लाते हैं आर्मी वाले भी सब्सक्राइब जिए जिंदगी कुर्वान करनी पड़ती है आज मैं ऐसा नहोता दुबला पतला जो मैं रेस के कारणियों ऐसा हो रहा हूं बिल्कुल बिल्कुल एं वह बात शाहिए मैंने वीडियो में देखा है का मैं उसकी बात बोल रहा हूं कि आर्मी के लिए अपनी खराब हो जाता है यह साल लास्ट चांस यह दो अजार भीसका यह इसमें मैं लग जाओं तो लग जाओं नहीं तो फिर इसके पाद मेरे पास कोई चांस नहीं है में हम हमारी दुआ है आपके साथ कि आप लगें बट प्रीदम जी वह वाला एक्सप्रियेंस बताईए वह टायरवाद के भागने वाला और मुह में से खून आने वाला वह जो आपने बताए तो आपको कि क्या हुआ था मेरी टाइमिंग उस टाइम पांच के सम्तिंग थी ज जब मेंने मिलका सिंग को कि मिरे दिहाना आया कि वह टाइयर बांद के रेतिर हमारे पास जमना है तो महलं हो का रहा है क्योंकि वह हल्का होता नदा श्रेवका होच रेंसे बाद फिर मेने प्रेक्टिस कि जब यससे थोड़ी-थोड़ी फ्रेक्टिस होगी मेरे को तो उसके बाद मैंने और बड़ा चाहां जी टायर फिर मैंने टेक्टर वाला कर दिया जी अगले वाला ठीक है अगले वाले टेर से मैंने मारी थी फिर हमारी जमना में जो बाड़ वगरा आगी थी तो उसके कारण जमना पूरी पानी से लत्फत होगी उसके बा छुड़वा दी की खाली करवांधी मैं इसमर हुआ हुआ जी एक घिला पड़ाथा पांच भी गे-च्शक्र और मेर का-डा तो वो चार चालिस से नीचे कभी टेम नहीं आया है मेरा उसके बाद फिर मैंने और मेहनत की क्योंकि वही दमाग में फीड होता था कि यार इससे किलर का फिजिकल नहीं लगेगा जी और मेहनत कर दू जी फिर मैंने इतनी मेहनत की ती मेहनत की कि आखिरकार जम मैं गोट्रों के बल गिर जाता था टेर से जब जाके में रुकता था और मेरे मुँझे से खून आ जाया करता था बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी है सर बहुत मतलब प्रीतम जी ने इतनी महनत करी है यह फिजी कल का क्लियर करने के लिए और नो डाउट दोस्तों आर्मी में जो जाते हैं वो मतलब खुशनसीब भी होते हैं और हर किसी का नसीब आर्मी में जाने लायक नहीं होता बाट हम जो है दिल से दुआ करते हैं कि प्रीतम जी जो एतनी महनत की है स्पेसली आर्मी की भरती के तो और फिजिकल इन्होंने क्लियर अल्लेडी कर दी है तो मैं पूरे दिल से दुआ करता हूं कि भाई का रिटन भी क्लियर हो जाए और होनहार यह हैं ही बताई रहे हैं कि प्लस टू में जो है 92% जो आए हैं तो इस बार मैं जो है दूआ करता हूं कि अगली बार जो हम इनको वाई ने इतनी बात बताई हैं तो मैं काफिसरप्राइग रहा है हैं मनि यार यह तो मूबी में होता है मैं बहुत जाधा खूशी की बात है कि हमारे बीच करना चाहते हैं हमारे देश की सेवा करना चाहते हैं तो मतलब आप बिल्कुल भी मतलब चंता ना कीजिए 100% मिलेगा आपको विज्जी एस्टी बिल करन्ट इंपोर अटेक फ्रेश लॉट के साथ और फिर मैंने इनको परसनली सजेस्ट किया कि आप जो है गेनर ना लीजिए बेशक आपकी skinny body है और जब इतनी प्रेक्टिस आप करते हैं तो यार मतलब वैसे तो देखो बल कितनी जल्दी नहीं आएगा आपको बट फिर भी जो है आप गेनर ना लीजिए आप प्रोटीन ही प्रेफर कीजिए बाकि मैं भाई को एक दाइट प्लान भी दूंगा इने का रीजन आपको पता ही है और इनकी फिजिकल प्रफोमेंस में भी यह जो है 19-20 जरूर जो है इंप्रूमेंट लाएगा और 100% मिला है जिसका इंपोर्टर टैग यह रहा अरीना वालों का टैग यह रहा और यह रहा जी एस्ट का पक्का बिल जो की सप्लीमेंट विला ठाओ पचाते है कुछ करते तो क्या सबसे बड़ियार होता है वह आपसे कहेंगा कि आपसे बाद है कई पैसे कवा दे रहा यह जाएगा भा को झालता है आप यह और यह म ranging है ब्लता है इस effort की सब्सक्राइब यह यह तो सकता है यह दो सु पांसो अजार रुबे में बचा के कोई हमीर ना हो जाता जैसा हूँ आइसा ही रहूँ कथाे लेकिन इससे मिरे को कुछ कुछ अगर कि अजैंसे कर सकता हूं इसलिए मनेlor में इस पर आइसने मुझे पक्का भल चींग मैं धुना था लग फर्स टाइम जब मैं दुकान पाया था भाई ने भी का था मेरे से कि मैं पक्का बिल दोंगा भाई तो दोस्तों भाई ने बदाया आपको कोई कुछ फरक नहीं पड़ता और रियल्टी में कुछ फरक नहीं पड़ता जहां आप पांस दस पंदर आजार रुपे खर्च करते हैं हमारी इंडियन आर्वी में आप जाना चाहते हैं हमारी देश की सेवा करना चाहते हैं और आप जो है मसल साइज गें करना चाहते हैं फिजिकल परफॉर्फोर्मेंस में थोड़ा इंप्रूमेंट चाहते हैं तो आर्सी प्रोएंटियम इस टाइप कर चाहता आर्सी प् बताया कि 100% प्रेश्ट प्रेश्ट के साथ मिलेंगे कॉंटेक्ट नमस स्कीन के उपर आई रहे हैं आप नोडिस कीजिए कॉल कीजिए वटसप कीजिए नका ओडर डालने के लिए दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसी करूं और इनकी मेहनत के लिए उनको अभी वी सल्यूट करता हूं तो दोस्तों आज की वीडियो बस इतना ही अगली बार मीलें किसी नई वीडियो में किसी नई सप्प्लिमेंट के साथ उसके बारे में चर्चा करेंगे तब तक के लिए दोस्तों नमस्ते चैनल जरूर कि अपान.